Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 5th of August 2023. तो गाइस आज है तारीख 5 अगस्त 2023 और है सैटरडे। देखेंगे आज के The Hindu कंप्लीट Newspaper को। कंप्लीट Newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, देन उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education UPSC. As you can see guys, आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर डेली बेसिस पर लेक्चर का पीडीएफ मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है और डेली बेसिस पर बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है महानदी रिवर को कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड। इसको अच्छे से मैप में देखना है, देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर साल 2020 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पर हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या बोलता है, कंसिडर द फॉलोइंग पेयर्स। यहाँ पर आपको चार अलग अलग पेयर्स दिए गए हैं, चार जोड़े दिए गए हैं, बताना है इनमें से कौन सा पेयर करेक्ट है। अब इन पेयर में क्या क्या चीज़ें मेंशन्ड हैं, एक तरफ आपको इंटरनेशनल एग्रीमेंट्स के नाम दिए गए हैं, दूसरी तरफ इन इंटरनेशनल एग्रीमेंट्स का सब्जेक्ट यानी ये इंटरनेशनल एग्रीमेंट्स किस चीज़ की बात करते हैं। तो आपने यहाँ पे करेक्ट वाले पेयर को उठाना है। तो सबसे पहला पेयर बोलता है अल्मा अता डिक्लेरेशन, ये तो हो गया इंटरनेशनल एग्रीमेंट। क्या ये health care of the people की बात करता है? सेकंड जो एग्रीमेंट है वो है हेग कन्वेंशन, क्या ये बायोलॉजिकल एंड केमिकल वेपन्स की बात करता है? थर्ड तलानोवा डायलॉग, क्या ये ग्लोबल क्लाइमेट चेंज की बात करता है, इसका सब्जेक्ट ये है। और फोर्थ है अंडर टू कोएलिशन, क्या ये चाइल्ड राइट्स की बात करता है। तो इन तीनों सॉरी इन चारों पेयर्स को देखते हुए नीचे आपको यहाँ पे ऑप्शंस दिए गए हैं। Option number A one and two only, option number B four only, option number C one and three only, या फिर option number D two three and four only. तो इसका सही आंसर सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पर बोलता हूँ। बाय द वे इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहाँ से भी आप इसको चेकआउट कर सकते हो। और अगर वहाँ पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुभारंभ करते हैं और चलते हैं सबसे पहले थंबनेल वाले इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। तो आज का थंबनेल का आर्टिकल बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जीएस पेपर नंबर टू पॉलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी सारे जो पॉलिटी के एस्पेक्ट्स हैं उस आर्टिकल के रिगार्डिंग हम लोग कवर करेंगे। तो हुआ क्या है कि आपको पता होगा दोस्तों, आज से कुछ महीने पहले जो कांग्रेस लीडर हैं राहुल गांधी जी, इनके ऊपर डिफेमेशन का केस लगाया गया। और वो जो डिफेमेशन का केस है ये बेसिकली 2019 की स्पीच के बेसिस पर था। 2019 में यहाँ पर इन्होंने एक स्पीच दी होगी, उस स्पीच में यहाँ पर इन्होंने मोदी सरनेम का यूज़ किया। अभी मैं इसके बारे में डिटेल से बताऊंगा। तो क्या होता है यहाँ पर तो जो केस है यहाँ पर गुजरात हाई कोर्ट में जाता है और गुजरात हाई कोर्ट ने यहाँ पर इनको दो साल की सज़ा सुना दी थी। और जैसे यहाँ पर ये दो साल की सज़ा इनको सुनाई गई, वैसे ही क्या होता है, इनका जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट यानी जो मेंबरशिप है एमपी की, हमारी पार्लियामेंट की सदस्यता है, वो यहाँ पर इनकी चली जाती है। क्योंकि यहाँ पर हमारा जो एक्ट है, जो हमारे नियम हैं, वो ये बोलते हैं कि जो भी व्यक्ति, जो भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, अगर उसको दो साल से ज़्यादा की सज़ा या दो साल की सज़ा हो जाती है तो तुरंत यहाँ पे उसकी जो मेंबरशिप है, उसकी सदस्यता है, वो यहाँ पर समाप्त हो जाएगी। तो इसी वजह से जो हमारा बजट सेशन हुआ, उसके बाद अभी मानसून सेशन चल रहा है, उसमें यहाँ पे आपको राहुल गांधी जी नहीं देखने को मिलेंगे। लेकिन होता क्या है कि अब ये इस केस को लेकर सुप्रीम कोर्ट में अपील करते हैं और सुप्रीम कोर्ट ने फ्राइडे में यानी कल के दिन यहाँ पे राहुल गांधी जी के इस कॉन्विक्शन के ऊपर में रोक लगा दी है, इसके ऊपर स्टे ऑर्डर पास किया है। जैसा आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, Supreme Court stays Rahul's conviction for Modi surname remark. अब ये पूरा मैटर क्या है, इसको थोड़ा और डिटेल से समझते हैं और सुप्रीम कोर्ट ने क्यों यहाँ पर ये अभी कॉन्विक्शन के ऊपर रोक लगाई है वो भी हम लोग समझेंगे आज के Newspaper में। दोस्तों ये आर्टिकल्स कम से कम छः सात जगह कवर किया गया है। तो बात यहाँ पर है 2019 की। 2019 में राहुल गांधी जी ने इलेक्शन कैंपेन के दौरान यहाँ पर कोई स्पीच दिया होगा और उस स्पीच में यहाँ पर इन्होंने एक सेंटेंस यूज़ किया और वो सेंटेंस था, how come all thieves have Modi as the common surname. तो जितने भी चोर हैं उनका जो सरनेम है वो मोदी ही क्यों है, इस प्रकार का जो स्टेटमेंट इन्होंने यहाँ पर दिया। वैसे जो है इनडायरेक्टली यहाँ पे टारगेट किया गया था पीएम मोदी को, आपको भी पता ही है। और ये स्पीच दी थी इन्होंने कर्नाटका के कोलार में थर्टीन अप्रैल 2019 में। अब क्या होता है, उसके कुछ साल बाद जो पुनेश मोदी हैं, पूर्णेश मोदी, पूर्णेश मोदी कौन है, ये गुजरात गवर्नमेंट के फॉर्मर मिनिस्टर रह चुके हैं। इन्होंने यहाँ पर राहुल गांधी जी के 2019 के इस स्टेटमेंट के ऊपर क्रिमिनल डिफेमेशन का केस लगा दिया। ठीक है कि इन्होंने कहीं ना कहीं यहाँ पर जो मोदी सरनेम है तो इनको डिफेम किया है, इनकी जो रेपुटेशन है ये ख़राब करने की कोशिश कर रहे हैं जानबूझकर। तो इस प्रकार का डिफेमेशन केस लगा, ये केस पहुंचा गुजरात हाई कोर्ट और गुजरात हाई कोर्ट ने दो साल की इनको सज़ा सुना दी। दो साल की सज़ा आते ही इनकी जो, जो मेंबरशिप है पार्लियामेंट की वो यहाँ पर समाप्त हो गई। अब राहुल गांधी जी की साइड से यहाँ पे क्या आर्गूमेंट निकल कर आया है, क्योंकि अभी सुप्रीम कोर्ट में जब ये केस पहुँचाते हैं, क्योंकि जब इनको कहीं से कोई भी छूट नहीं मिल रही होती है तो ये सुप्रीम कोर्ट में अपील करते हैं। अब सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर इसके ऊपर स्टे ऑर्डर पास कर दिया, सुप्रीम कोर्ट ने इसके ऊपर रोक लगा दी है इस कॉन्विक्शन के ऊपर, यानी कि अब इनकी जो मेंबरशिप है वो बरकरार रहेगी, ये पार्लियामेंट के मेंबर वापस से बनेंगे। लेकिन राहुल गांधी की साइड से यहाँ पर क्या आर्गूमेंट निकल कर आया, देखो राहुल गांधी जी को ना सुप्रीम कोर्ट में जो रिप्रेजेंट कर रहे थे वो थे अभिषेक मनु सिंघवी। तो ये यहाँ पे राहुल गांधी जी की साइड से यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट में इस केस को लड़ रहे थे और इन्होंने बोला कि इस प्रकार के जो केस हैं ये पहले भी आ चुके हैं, जो ये क्रिमिनल डेफिमेशन के केस हैं ये ट्रायल कोर्ट ने, ट्रायल कोर्ट के पास में तेरह केसेस इस प्रकार के ऑलरेडी हैं। अब उन केसेस के अंदर में क्यों नहीं इस प्रकार का कॉन्विक्शन आया, यानी उन तेरह केसेस के अंदर भी तो ऐसी सज़ा होनी चाहिए थी, लेकिन उनमें से किसी भी केसेस के अंदर में इस प्रकार से कोई भी कॉन्विक्शन नहीं है, कोई भी यहाँ पर जो सज़ा है वो नहीं दी गई है। ठीक है, ऐसा यहाँ पर बोला गया। और इनका कहना है कि जो बाकी सारे और डिफेमेशन केसेस हैं, पुराने डिफेमेशन केसेस भी आप देखोगे तो उनमें भी सटीक दो साल की जो सज़ा है वो नहीं दी गई है। तो दो साल से कम की सज़ा देखने को मिल जाएगी काफ़ी सारे केसेस में, लेकिन एग्जैक्ट दो साल की सज़ा, ये दो साल की सज़ा तो यहाँ पर ये सीधा सीधा ये दर्शा रहा है कि हाँ इनकी जो मेंबरशिप है वो ज़रा डायरेक्टली छीनी जाएगी, ठीक है, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है कि कोई भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जिसके ऊपर कोई केस है और दो साल से ज़्यादा की सज़ा है तो कहीं ना कहीं उसकी मेंबरशिप चली जाती है, ऐसा यहाँ पर बोला गया। तो ये राहुल गांधी जी की साइड से जो उनके रिप्रेजेंटेटिव है उनका जो पूरा स्टेटमेंट है, आर्गूमेंट है, वो निकल कर आता है। जबकि यहाँ पर जो इस केस को दूसरी साइड से यहाँ जो जो पूर्णेश मोदी हैं जिन्होंने ये केस फाइल किया था, उनकी साइड से जो लॉयर हैं वो यहाँ पर उनका क्या कहना है, पूर्णेश मोदी की साइड से जो लॉयर है ना वो है महेश जेठमलानी। इन्होंने यहाँ पर इस केस को लड़ा और इन्होंने बोला कि राहुल गांधी जी ने बिल्कुल साफ साफ यहाँ पर स्पीच के अंदर में डिफेम किया है और जानबूझकर डिफेम किया है। ये जो क्लिप्स हैं छोटी छोटी वो सब अवेलेबल हैं आज के समय पर इंटरनेट पर भी, इवन यहाँ पर इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के पास में भी ये अवेलेबल हैं। तो ये जो जेठमलानी, इनका कहना है कि जो राहुल गांधी हैं इन्होंने कहीं ना कहीं पूरे के पूरे यहाँ पर जो ये मोदी क्लास है इसको डिफेम करने की कोशिश की है, इस वजह से यहाँ पर ये कॉन्विक्ट होने चाहिए। अब इन दोनों पक्ष को सुनकर सुप्रीम कोर्ट क्या बोलता है? सुप्रीम कोर्ट ने इन आर्गूमेंट्स को सुनकर ये बोला कि देखो आप इस तरीके से दो साल का कॉन्विक्शन नहीं दे सकते। इससे क्या हो रहा है, सीधा सीधा जो राहुल गांधी जी यहाँ पर केरला के अंदर में जो कॉन्स्टिट्यूएंसी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं उस कॉन्स्टिट्यूएंट उस कॉन्स्टिट्यूएंसी के ऊपर भी यहाँ पर एक बुरा असर पड़ रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि जो ये सज़ा दी गई है, अगर कोर्ट के साइड से सज़ा दी भी गई तो ये एग्जैक्ट दो साल की ही क्यों दी गई, दो साल से कम भी हो सकती थी, ठीक है, तो यहाँ पर वो एक साल ग्यारह महीने की भी हो सकती थी, लेकिन एग्जैक्ट दो साल ही क्यों? क्योंकि अगर एक साल ग्यारह महीने की सज़ा भी अगर होती है ना तो यहाँ पर इनकी सदस्यता नहीं छीनी जाती, क्योंकि उसके लिए जो नियम है वो यहाँ पर ये बोलता है कि एग्जैक्ट दो साल की सज़ा अगर किसी को मिली है तो उनकी मेंबरशिप खत्म हो जाएगी अगर कोई मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है तो। तो ये दो साल की ही सज़ा क्यों है, ये इसके पीछे यहाँ पर रीज़न मांगा और वो रीज़न क्लियरली यहाँ पर डिफाइन नहीं किया गया दूसरी साइड से, कोर्ट की साइड से। तो यहाँ पर जिस वजह से इनका जो ये कॉन्विक्शन है, जो ये सज़ा है, इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगा दी है। समझ गए। अब ये दो साल वाला सज़ा वाला पूरा का पूरा प्रोविज़न क्या है, इसको लेकर हम कुछ और डिटेलिंग जानेंगे। ये तो मैंने आपको पूरा का पूरा न्यूज़ सेक्शन बता दिया कि हाँ खबर में क्या क्या चीज़ें एग्जैक्टली चल रही हैं। अब अगर एग्जाम पर्सपेक्टिव से आपने पढ़ना है तो अब जो इन्फॉर्मेशन आपको स्क्रीन पर नीचे की साइड में दिखाई पड़ेगी वो वाली इन्फॉर्मेशन कवर करनी है। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से सुनते हुए चलना है, क्योंकि यहाँ पे हम सारे के सारे जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बोलता है, जो भी चीज़ें डिफेमेशन को लेकर, डिस्क्वालिफिकेशन ऑफ एमपीज़ को लेकर, वो सारी चीज़ें हम समझेंगे कि कैसे यहाँ पर एक एमपी को डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। ठीक है, बाकी जो कॉन्टेक्स्ट क्या है, न्यूज़ क्या है, मैंने आपको ये जो न्यूज़ है वो समझाई दी है। हुआ क्या था, इनके ऊपर यानी राहुल गांधी जी के ऊपर जो केसेस है वो फाइल करे गए थे आईपीसी के सेक्शन 499 और जो सेक्शन 500 है इसके तहत। और ये जो आईपीसी का इंडियन पिनल कोड का सेक्शन 499 और सेक्शन 500 है, ये डिफेमेशन को लेकर डील करता है, किसी की रेपुटेशन खराब करना को हम लोग यहाँ पर डिफेमेशन बोलते हैं। समझ गए।
तो ये जो आईपीसी का सेक्शन 499 है, ये क्या बोलता है? ये बोलता है कि देखो कि किस तरीके से यहाँ पर एक इंसान डिफेमेशन कर सकता है, कुछ वर्ड्स बोलकर किसी के खिलाफ, है ना, किसी नाम के, किसी सरनेम के खिलाफ यहाँ पर कुछ इस प्रकार से वर्ड्स बोल दिए, उसको रीड कर दिया या साइन करके अपना विजिबल रिप्रेजेंटेशन देकर अगर किसी की इमेज ख़राब करता है, वो जानबूझ के किसी की रेपुटेशन, किसी पर्सन की रेपुटेशन ख़राब करता है जानबूझ के, तो वो कहीं ना कहीं डिफेमेशन की कैटेगरी में आता है। ठीक है, ये सेक्शन 499 बोलता है। और जो अगले ही सेक्शन आईपीसी का सेक्शन 500 वो मेंशन करता है कि अगर किसी के ऊपर क्रिमिनल डिफेमेशन का केस लगता है, कोई व्यक्ति यहाँ पर क्रिमिनल डिफेमेशन में दोषी साबित पाया गया तो उसको दो साल की सज़ा, एटलीस्ट दो साल की सज़ा और उसमें फ़ाइन भी लगाया जा सकता है या फिर फ़ाइन ना लगे लेकिन दो साल की सज़ा यहाँ पर दी जा सकती है। ये सेक्शन 500 के अंदर में मेंशन किया गया। ये दोनों सेक्शंस क्लियर हो गए। अब डिफेमेशन क्या होता है ये आप समझ ही चुके हो। डिफेमेशन एक ऐसी एक्टिविटी, एक ऐसा एक्ट जहां पर आप कुछ एक गलत स्टेटमेंट दे रहे हो एक पर्सन के खिलाफ और उस पर्सन की जो रेपुटेशन है उस स्टेटमेंट की वजह से वो पूरी तरह से ख़राब हो चुकी है। ठीक है, और ये जो स्टेटमेंट है ये डेलिबरेटली यानी जानबूझकर इंटेंशनली यहाँ पर पूरा सब कुछ मालूम है उसके बावजूद यहाँ पर ये स्टेटमेंट दिया गया है जिससे एक पर्सन की जो रेपुटेशन है वो यहाँ पर ख़राब हुई हुई है। तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, डिफेमेशन बोलते हैं। अब इंडिया के अंदर में डिफेमेशन को लेकर कोई कानून वगैरह है क्या? तो बिल्कुल आपको पता होना चाहिए जो आर्टिकल 19 है, आर्टिकल 19 क्या है, हमारा एक फंडामेंटल राइट है, है ना। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में आर्टिकल 12 से लेकर 35 तक सारे के सारे ये फंडामेंटल राइट्स हैं। अब इन मौलिक अधिकार के अंदर में जो आर्टिकल नंबर 19 है ये क्या बात करता है, आपको फ्रीडम ऑफ स्पीच देता है। आपके पास में हक है कि खुलकर आप अपने जो पॉइंट ऑफ व्यूज़ हैं, अपना जो एक्सप्रेशन है वो यहाँ पर व्यक्त कर सकते हो, खुलकर आप बोल सकते हो। आपके पास में फ्रीडम ऑफ स्पीच मिलता है आर्टिकल 19 से। लेकिन ध्यान रखना ये जो फ्रीडम ऑफ स्पीच है इसी में एक एग्जेम्पशन भी है कि आर्टिकल 19 तो आपको खुलकर बोलने का हक देता है, लेकिन आर्टिकल 19 क्लॉज 2 के अंदर में कुछ रिस्ट्रिक्शंस भी लगाए गए हैं कि आपके पास में खुलकर बोलने का हक है, लेकिन ध्यान रखना कि आप किसी कोर्ट की बेइज्जती या किसी का डिफेमेशन नहीं कर सकते, वो चीज़ें यहाँ पर इसके अंदर अलाउ नहीं है, समझ गए। और भारत के अंदर जो ये डिफेमेशन है ये सिविल रॉन्ग भी हो सकता है और क्रिमिनल ऑफेंस भी हो सकता है, दोनों तरीके से यहाँ पर इसको ट्रीट किया जा सकता है। अगर यहाँ पर सिविल रॉन्ग के कैटेगरी में इसको रखा गया है तो सीधा सीधा यहाँ पर एक व्यक्ति जिसने डिफेमेशन किया है तो वो यहाँ पर मॉनेटरी कंपोजिशन देकर, पैसों का कुछ मुआवजा देकर उस मामले को रफा दफा कर सकता है। लेकिन अगर यहाँ पर वो क्रिमिनल डिफेमेशन है तो यहाँ पर एक व्यक्ति को जिसने क्रिमिनल डिफेमेशन की कैटेगरी में उसको रखा गया है उस व्यक्ति को सीधा जेल भेजा जाता है। जेल भेज कर यहाँ पर यह दिखाया जाता है कि बाकी सारे लोग इस प्रकार की हरकत करने से बिल्कुल बच जाएँ, ऐसी हरकत नहीं होनी चाहिए। तो इस प्रकार से यहाँ पर सिविल रॉन्ग और प्लस यहाँ पे क्रिमिनल लॉ, ये दोनों ही चीज़ें आपको देखने को मिल जाती हैं। क्वेश्चन है free speech versus defamation law, तो ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ कि आर्टिकल 19 क्या देता है। आपके पास में फ्रीडम ऑफ स्पीच है, खुलकर बोलने का हक है, लेकिन ध्यान रखना आप किसी का डिफेमेशन या कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट नहीं कर सकते। उसके अलावा यहाँ पर ये जो कोर्ट है, कोर्ट ने यहाँ पर पहले कुछ जजमेंट भी दिए हैं और यहाँ पर मेंशन कर रखा है कि जो एक राइट टू रेपुटेशन है, एक इंसान की जो रेपुटेशन है ना, वो भी कहीं ना कहीं राइट टू लाइफ का हिस्सा है आर्टिकल 21 के अंदर। तो अगर किसी का जो रेपुटेशन है वो ख़राब हो रहा है, दैट मीन्स यहाँ पे उसके आर्टिकल 21 का सीधा सीधा वॉयलेशन हो रहा है और आर्टिकल 21 भी क्या है, वो हमारा एक फंडामेंटल राइट है।
समझ गए। अब बात यह आती है कि मान लो किसी ने डिफेमेशन कर दिया, किसी एमपी ने, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ने किसी को डिफेम किया, तो उस एमपी को किस तरीके से ट्रीट किया जाता है ये आपने समझना होगा। तो सीधा सीधा यहाँ पर वो जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है वो डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। और ये सारी चीज़ें कहाँ पे लिखी हुई हैं, तो यहाँ पर जो हमारे पास में representation of the people act है 1951 का, उसके सेक्शन 8 क्लॉज 1 के अंदर में ये सारी चीज़ें यहाँ पर मेंशनड हैं। और क्या मेंशन किया गया है इस सेक्शन में, यहाँ पर बोला गया है, वैसे इसमें कई कई सारे क्लॉज भी देखने को मिल जाएंगे, और इसी representation people representation of the peoples act के सेक्शन 8 क्लॉज 3 के अंदर में मेंशन किया गया कि एक जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, एक जो एमपी है, उसको डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है अगर वो व्यक्ति यहाँ पर किसी केस में दोषी पाया गया है और उसको 2 साल की सज़ा सुनाई गई है। तो जैसे यहाँ पर उसको 2 साल की सज़ा सुनाई जाएगी, वैसे यहाँ पर क्या होगा, उसकी जो सदस्यता है संसद की वो यहाँ पर पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगी, वो अब पार्लियामेंट में रिप्रेजेंट नहीं कर सकता। हालांकि इसमें एक चीज़ और है कि जो ये पूरा का पूरा सेक्शन है ये भी बोलता है कि जो डिस्क्वालिफिकेशन अगर किसी एमपी को किया जाता है तो उस डिस्क्वालिफिकेशन का जो पूरा प्रोसेस है वो 3 महीने बाद यहाँ पे लागू होता है। और उस पर्टिकुलर पीरियड के अंदर में जो ये कॉन्विक्ट एमपी है जिसके ऊपर यहाँ पर ये पूरा का पूरा केस लग चुका है और कह सकते हो उसको 2 साल की सज़ा सुनाई जा चुकी है, उस जो टाइम पीरियड उसको मिलता है थोड़ा सा 3 महीने का, उस टाइम पीरियड में वो एमपी जो अपने खिलाफ जो केस है उसके खिलाफ जो अपील है वो हाई कोर्ट के अंदर में दे सकता है। ठीक है, हाई कोर्ट में यहाँ पर अपील कर सकता है, समझ गए। तो अभी इसी प्रकार का जो ये प्रोसेस है वो अपनाया गया, वो अपील सुप्रीम कोर्ट तक गई और सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर क्या सुनाया वो मैंने आपको यहाँ पर समझा दिया। तो बोला जा रहा है कि अब राहुल गांधी जी की जो लोकसभा की मेंबरशिप है, सदस्यता है, वो वापस से रिस्टोर हो गई है और अब ये वापस से उसको रिप्रेजेंट करेंगे। इवन यहाँ पर जहाँ से इनकी जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है वायनाड के अंदर में आप देख पाओगे जो सेलिब्रेशन है पूरी तरह से मनाया गया है इनकी सदस्यता वापस आने पर। ठीक है, तो आर्टिकल इंपॉर्टेंट था और आर्टिकल से ज़्यादा जो बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन है पॉलिटी का वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। आगे आता है नेक्स्ट आर्टिकल पर। अगला आर्टिकल इसी पेज पर आपको एक छोटा सा पिक्चर देखने को मिलेगा। अब ये फोटो देखकर काफ़ी सारे लोग चले जाएंगे या फिर इसको इग्नोर कर देंगे, लेकिन ये थोड़ा इंपॉर्टेंट बन जाता है। कैसे, जीएस पेपर नंबर 1 के अंदर हमारा आर्ट एंड कल्चर का टॉपिक है, उसमें पूरा का पूरा चैप्टर आपको देखने को मिल जाएगा डांसेस ऑफ इंडिया का, समझ गए। तो सिलेबस में हमारा एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब वहाँ पे ये जो डांस है ये क्या है बेसिकली, तो आप लोग नीचे देख पा रहे होंगे ये जो डांस है कलबेलिया डांस है। कलबेलिया डांस बेसिकली यहाँ पर ये राजस्थान का है। तो कलबेलिया डांस के मतलब ये जो आर्टिस्ट आपको दिख रहे हैं ना, ये राजस्थान के आर्टिस्ट हैं जो कि भोपाल के अंदर में जो नेशनल फोल्क और ट्राइबल आर्ट फेस्टिवल चल रहा है उस फेस्टिवल के अंदर यहाँ पर इन्होंने डांस परफॉर्म किया है, इस वजह से यहाँ पर ये न्यूज़ में निकल कर आया है। तो कलबेलिया डांस बेसिकली न्यूज़ में थोड़ा सा कलबेलिया डांस के बारे में आपको ज़रूर से पता होना चाहिए। क्या क्या पता होना चाहिए फटाफट उसको हम लोग कवर करते हैं। ये इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर इसका एक यूनेस्को के साथ में लिंक है, यानी कि यूनेस्को के इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज साइट में भी, सॉरी इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज में इसको कवर किया गया है। तो कलबेलिया डांस बेसिकली यहाँ पे जो हमारी कलबेलिया कम्युनिटी है, कलबेलिया कम्युनिटी का जो उनका रहने का तरीका है उसी को यहाँ पर एक्सप्रेस करने का तरीका एक्सप्रेस कर करा जाता है यहाँ पर इस डांस के अंदर में। ये जो डांस है कलबेलिया डांस, ये राजस्थानी ट्राइब से एसोसिएटेड है। राजस्थानी ट्राइब वो कौन सी ट्राइब है? वो कलबेलिया ट्राइब ही है, ठीक है। तो कलबेलिया जो ट्राइब कम्युनिटी है उन्हीं से एसोसिएटेड ये पूरा का पूरा डांस है। कलबेलिया डांस को यूनेस्को यानी कि United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation की जो लिस्ट है, कौन सी वाली, इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज, इस वाली लिस्ट में यहाँ पर इसको 2010 में इंक्लूड किया गया था इस डांस को। अब ये यूनेस्को की ये जो list of intangible cultural heritage है ये क्या है? देखो यहाँ पे जितने भी दुनिया भर में इंटेंजिबल हेरिटेज एलिमेंट्स हैं, इंटेंजिबल मतलब जिसको हम छू नहीं सकते लेकिन फील कर सकते हैं, देख सकते हैं, और ये हेरिटेज क्या होती है? विरासत होती है। हमारे देश की डाइवर्सिटी आप देख पाओगे, अलग अलग प्रकार के डांसेस, अलग अलग प्रकार के कल्चर देखने को मिल जाएंगे। उसी में से यहाँ पर एक कलबेलिया डांस भी आपको देखने को मिलेगा। ये भी अपने आप में हमारे देश की एक विरासत आपको देखने को मिल जाती है। तो इसके बारे में आप कह सकते हो लोगों में अवेयरनेस फैले, जागरूकता फैले, इसका इंपॉर्टेंस कितना ज़्यादा बड़ा है, इस वजह से इसको इस लिस्ट में डाला जाता है। तो इस डांस को इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज वाली जो लिस्ट है 2010 की, उसमें इसको इंक्लूड किया गया है, ठीक है। अब इस डांस के अंदर में जो मूवमेंट्स होते हैं तो उन मूवमेंट्स की वजह से कहीं ना कहीं यहाँ पर इसको हम लोग एक प्रकार का फोल्क डांस भी बोलते हैं। तो इंडिया के अंदर ये, ये ना कलबेलिया डांस एक प्रकार का फोल्क डांस कहलाता है। जो हमारा कलबेलिया कल्चर है उनका एक जो सेलिब्रेशन है होता है ना, तो उस सेलिब्रेशन का यहाँ पर एक हिस्सा है ये कलबेलिया डांस। दूसरा जो इंपॉर्टेंट चीज़ इस कलबेलिया डांस में है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली आपसे स्टेटमेंट में देकर क्वेश्चन पूछा जा सकता है। एक जो यूनिक एस्पेक्ट होता है कलबेलिया डांस का वो ये है कि यहाँ पर ये जो डांस है केवल और केवल महिलाएं परफॉर्म करती हैं, वेमेन के थ्रू परफॉर्म किया जाता है, मेन का कोई रोल नहीं है। मेन इंस्ट्रूमेंट बजाते हैं, मेन बेसिकली यहाँ पर इस डांस में म्यूजिक देने का काम करते हैं, ठीक है। वो म्यूज़िक को प्रोवाइड करवाते हैं जिस पे जिस म्यूज़िक पर यहाँ पर ये जो वेमेन है वो डांस करती हैं। ये वाला फोटो आप देख पा रहे होंगे, ये बेस्ट है। यहाँ पर आप देख पाओगे पीछे जो यहाँ पर मैन है वो जो इंस्ट्रूमेंट है उसको बजा रहे हैं, म्यूज़िक प्रोवाइड करवा रहे हैं, और इधर यहाँ पर ये जो महिला है ये कलबेलिया डांस को परफॉर्म कर रही हैं। अब इस डांस में ड्रेस वगैरह किस प्रकार से होती है उसके बारे में जिक्र किया गया है। आप देखोगे ब्लैक स्कर्ट होती है, ब्लैक स्कर्ट डांस। तो डांसर्स जो है ये थोड़ा सा जो ट्रेडिशनल टैटू डिज़ाइन है उसको भी यहाँ पे करवाते हैं। ज्वेलरी, गारमेंट्स अगर आप देखोगे तो काफ़ी ज़्यादा इस पर एम्ब्रॉयडरी वगैरह, कढ़ाई वगैरह हुई भी होती है। जैसे आप ऊपर ड्रेस देख पा रहे होंगे, छोटे छोटे मिरर्स, जो छोटे छोटे जो, जो शीशे हैं वो यहाँ पर लगे पड़े हैं पूरे ड्रेस के ऊपर में। प्लस सिल्वर थ्रेड का काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर यूज़ किया गया है। और जो मेन होते हैं, मेन यहाँ पर खंजरी इंस्ट्रूमेंट का यूज़ करते हैं, खंजरी या फिर जो पूंगी होती है उसका यहाँ पर यूज़ करते हैं। और पूंगी आप समझ पा रहे होंगे एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट जिसका पहले सांप को पकड़ने के लिए यहाँ पर यूज़ किया जाता था, ठीक है। स्नेक्स को कैप्चर करने के लिए यहाँ पर इस प्रकार का जो इंस्ट्रूमेंट है वो प्ले किया जाता था, तो उसी इंस्ट्रूमेंट का यहाँ पर यूज़ किया जाता है कलबेलिया डांस में। अब ये डांस के बारे में तो हमने समझ लिया, थोड़ा सा कलबेलिया ट्राइब के बारे में जान लेते हैं। ट्राइब को लेकर भी क्वेश्चंस बनते रहते हैं। पहले मैंने कल वाले वीडियो में आपको कुछ एग्जाम्पल दिखाए थे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के। तो जो कलबेलिया ट्राइब पीपल हैं ये एक समय पर प्रोफेशनल स्नेक हैंडलर्स हुआ करते थे। आराम से यहाँ पर जो सांप होते हैं उसको यहाँ पर ये हैंडल कर सकते थे, ठीक है।
और आज जो है क्या हो रहा है कि इनका जो फॉर्मर ऑक्यूपेशन है, जो पहले ये काम किया करते थे, है ना, उस काम को यहाँ पे इन्होंने म्यूज़िक और डांस के थ्रू यहाँ पर दर्शाना जो है वो शुरू कर दिया है एक नए क्रिएटिव वे के अंदर में। और ये सब लोग यहाँ पे एक नोमेडिक लाइफ को जी रहे हैं, शेड्यूल ट्राइब से बिलोंग करते हैं। जो लार्जेस्ट नंबर ऑफ पॉपुलेशन है कलबेलिया ट्राइब की वो पाली डिस्ट्रिक्ट में है, देन उसके बाद में अजमेर, देन उसके बाद में चित्तौड़गढ़, देन उसके बाद में उदयपुर डिस्ट्रिक्ट। ये सारे डिस्ट्रिक्ट कहाँ पर हैं? ये सारे डिस्ट्रिक्ट राजस्थान के डिस्ट्रिक्ट की बात की जा रही है, ठीक है। अब राजस्थान के कुछ और ट्रेडिशनल फोल्क डांसेस, एक तो कलबेलिया हो गया, उसके अलावा कुछ और फोल्क डांसेस आपको देखने को मिलेंगे, जैसे गैर हो गया, उसके बाद में कच्ची घोड़ी हो गया, देन उसके बाद में घूमर हो गया, देन भवई हो गया, ठीक है। ये कुछ और यहाँ पे ट्रेडिशनल फोल्क डांसेस हैं। तो GS paper number one art and culture से इसको लिंक कर सकते हो। आप कोई भी किताब उठाओगे, जो भी आप पढ़ रहे होंगे स्टैटिक बुक, वहाँ पे आप देखोगे डांसेस इन इंडिया के अंदर इसके बारे में मेंशन किया गया होगा। आगे आते हैं अगले आर्टिकल पर। अब दोस्तों वही बोलूँगा, केवल यहाँ पर इस फोटो को देखकर आगे चले जाना नहीं, ऐसा नहीं करना था, इसके पीछे का बैकग्राउंड डेटा ज़रूर से पढ़ना था। ना यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, आगे बढ़ने से पहले एक इस इन्फॉर्मेशन को अच्छे से सुन लेना। अगर आप लोग यहाँ पर डेली करंट नोट्स पीडीएफ को लेकर काफ़ी परेशान होते हो तो ना आपके पास में अच्छा चांस है कि आप एक पेड ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो, और वो जो पेड ग्रुप को ज्वाइन करने का अमाउंट है वो भी बहुत कम है और उसको ज्वाइन करने का प्रोसेस है वो भी बहुत आसान है। तो वो जो ग्रुप है उस ग्रुप में आपको डेली बेसिस पर जो करंट नोट्स उनके पीडीएफ दिए जाते हैं। जैसे कि अभी जो हमने डिस्कस किए दो आर्टिकल, आर्टिकल तो हमने पढ़ लिया, लेकिन आर्टिकल के पीछे का बैकग्राउंड डेटा, जैसे कि हमने रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट वो कॉन्स्टिट्यूशन से पढ़ा, आर्ट एंड कल्चर का अभी यहाँ पे डांस पढ़ा, तो वो सारा जो बैकग्राउंड डेटा है ना वो सब आपको पीडीएफ के फॉर्म में, या पीडीएफ डाउनलोड नहीं करना चाहते हो तो बेसिकली ग्रुप के अंदर सीधा सीधा पेस्टेड कंटेंट प्रोवाइड करवा दिया गया है। और अगर यहाँ पर आपने प्रिंट आउट निकलवाना है तो प्रिंट आउट वाला पीडीएफ भी आपको वहाँ पर प्रोवाइड करवाया जाता है। तो वो सारी चीज़ें आपको एक ही ग्रुप में मिल जाती हैं। और वो जो पीडीएफ है वो हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही अवेलेबल है, तो दोनों ही यहाँ पे जो लैंग्वेज के एस्पिरेंट्स हैं वो यहाँ पर उस पीडीएफ का यूज़ कर सकते हैं। और इस ग्रुप को ज्वाइन करने का जो अमाउंट है वो बहुत ही मिनिमम है, four ninety nine for the life time access. आपने हमेशा हमेशा के लिए केवल फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ का इन्वेस्टमेंट करना है। जैसे आप यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करोगे, ग्रुप में ऐड हो जाओगे, तो उसके बाद आपको पता चलेगा कि यहाँ कितने सारे बेनिफिट्स उस ग्रुप में मिल रहे हैं। दूसरी चीज़, अगर ज्वाइन करना है तो कैसे ज्वाइन करोगे, व्हाट्सएप पर जाना है। व्हाट्सएप पर जाने के बाद में वहाँ पे मैसेज करना है। व्हाट्सएप पर किस नंबर पर मैसेज करना है तो वो है नंबर ये वाला eight five three four eight seven double three six eight. इस नंबर पर मैसेज कर देना, हाँ I want to join this group, तो आपको वहाँ पे एक मैसेज आएगा, आपको पूरा प्रोसेस बताया जाएगा, इवन आपको डेमो वीडियो का लिंक दिया जाएगा। उस डेमो वीडियो को अच्छे से देख सकते हो कि उस एग्जैक्टली उस ग्रुप में क्या क्या चीज़ें प्रोवाइडेड की जा रही हैं। देन उसके बाद में पूरे सेटिस्फेक्शन के बाद आप इस ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। बाकी दोस्तों जो हमेशा बोलता हूँ, मेक श्योर करना वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको प्रेस कर देना। एक छोटा सा टारगेट है हमारा फाइव के प्लस लाइक्स का, जिसको आप अचीव करवा सकते हो। साथ ही साथ में अगर मैं आप मेरे साथ में इंस्टाग्राम पे जुड़ना चाहते हो तो इंस्टाग्राम पे जाना, सर्च बॉक्स में लिखना Deepak Yadav Education, मेरा प्रोफाइल मिलेगा, जहां पर थर्टीन थाउजेंड से ज़्यादा लोग ऑलरेडी जुड़ चुके हैं। आप भी मेरे साथ में पर्सनली जुड़ सकते हो।
नाउ नेक्स्ट पेज पर दो इंपॉर्टेंट आर्टिकल हैं और दोनों के दोनों बहुत ही रेलिवेंट हैं। जैसे एक आर्टिकल ये वाला है, इसको हम जीएस पेपर नंबर 2 पॉलिटी के साथ में लिंक करेंगे, ठीक है। और ये वाला जो आर्टिकल है इसको हम जीएस पेपर नंबर 1 ज्योग्राफी के साथ में इसको लिंक करेंगे, ठीक है। दोनों में यहाँ पे कुछ टर्म्स है, वो सब कुछ समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले हम लोग इस वाले आर्टिकल को देखते हैं। तो यहाँ पे क्या मेंशन किया जा रहा है कि 3 लोगों की जान जा चुकी है, 7 लोग मिसिंग हैं, सात लोग सॉरी 17 लोग यहाँ पर मिसिंग हैं जो अभी मिल नहीं रहे हैं। अच्छा, ये एग्जैक्टली हुआ क्या है? तो केदारनाथ के अंदर में एक लैंडस्लाइड देखने को मिली है, भूस्खलन देखने को मिला है, यानी पहाड़ पे से जो ज़मीन है वो खिसक गई है नीचे की साइड में, जिसकी वजह से यहाँ पर ये पूरा का पूरा हादसा देखने को मिला है। ऐसे लैंडस्लाइड के जो इंसिडेंसेस हैं वो पहाड़ी इलाकों से निकल कर आते रहते हैं। और अभी जो यहाँ पर ये पूरा इंसिडेंट है ये गौरीकुंड का है, ऐसा यहाँ पर बताया जा रहा है। तो फ्राइडे में यानी कल के दिन जो हमारी पूरी की पूरी एसडीआरएफ की टीम है, स्टेट डिजास्टर रिस्पांस फोर्स की जो टीम है, वो यहाँ पर रेस्क्यू ऑपरेशन को चला रही है ताकि जो लोग हैं उनको बचाया जा सके। बाकी जो 17 लोग मिसिंग हैं उनको यहाँ पे लगातार ढूंढा जा रहा है। तो उत्तराखंड में गौरीकुंड के अंदर ये जो पूरा का पूरा इंसिडेंट है वो देखने को मिला है। एक पूरा जो पहाड़ है वहाँ पर एक लैंडस्लाइड देखने को मिली है, जिसकी वजह से ये पूरा का पूरा हादसा हुआ है। जो हमारी दुकानें थी नीचे, वो पूरी की सारी की सारी जो दुकानें हैं वो भी उसी भूस्खलन के साथ में बह गई हैं, नीचे की साइड में गिर गई हैं। और जो दुकानें यहाँ पर गिर गई हैं इस लैंडस्लाइड के अंदर में, वो कुछ नेपाल से आए हुए लोग थे, वो चला रहे थे, उनके थ्रू ओन की जाने वाली यहाँ पर वो सारी की सारी शॉप्स थी। और जितने भी टूरिस्ट थे जो वहाँ पर घूमने गए थे, जो उस दुकान में बैठे हुए थे, वो भी सब मिसिंग है, उनको भी यहाँ पर ढूंढा जा रहा है। कुछ नाम वगैरह यहाँ पर दिए गए हैं, ठीक है। तो वाकई में यहाँ पर एक सैड न्यूज़ निकल कर आ रही है। ये इंसिडेंट जो हमारा यात्रा बेस कैंप है ना उत्तराखंड के अंदर में, उसी यात्रा बेस कैंप के जस्ट पास का ही यहाँ पर बताया जा रहा है। थोड़ा समझते हैं ये जो लैंडस्लाइड है, ये लैंडस्लाइड होता क्या है और ये लैंडस्लाइड कैसे होता है, आज क्या क्या कारण है, मेन कारण क्या क्या है जिसकी वजह से लैंडस्लाइड हो रही है, कैसे हम इसके अंदर सुधार कर सकते हैं। क्योंकि हम यानी कि जो ह्यूमंस हैं वो जिस प्रकार से यहाँ पर एक्टिविटीज़ कर रहे हैं, जिस प्रकार के एक्ट उनके हैं, कहीं ना कहीं यहाँ पर ऐसे डिज़ास्टर सिचुएशन लगातार बन रही हैं और आगे भी बनती रहेंगी जब तक हम सुधार नहीं कर लेते। दोस्तों आपको ये फ़ोटो दिख रहा है, इस फोटो में यहाँ पर आप देख पाओगे ये जो जगह है वो कुछ इस प्रकार से थी, ठीक है। अब क्या हुआ कि इस हिस्से पे क्रैक हुआ, क्रैक होने के बाद में यह जो हिस्सा है टूट कर नीचे की साइड में गिर गया। अब ये पहाड़ पर ज़्यादातर होता है, जो ऊपर का हिस्सा है ये टूट जाता है क्रैक होने के बाद में और वो गिर जाता है नीचे। अब नीचे सपोज़ यहाँ पे जो घर हैं, दुकानें हैं, शॉप्स, बाकी सारी चीज़ें हैं, वो सब क्या होगा, इसी मलबे के अंदर दब जाएंगे या वो सारी चीज़ें यहाँ पर इसी मलबे के साथ नीचे बह जाएगी। इसी को हम लोग यहाँ पर क्या कहते हैं, लैंडस्लाइड बोलते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि ये लैंडस्लाइड हुई कैसे, इसके पीछे का मेन रीज़न था भारी बारिश। बारिश बहुत ज़्यादा हो रही है इस समय पर, जिसकी वजह से यहाँ पर लैंडस्लाइड, ज़्यादातर जो लैंडस्लाइड्स होती हैं वो बारिश की वजह से होती हैं। और अभी हमने मुंबई में भी देखा था भारी लैंडस्लाइड हुई थी, वो भी बारिश की वजह से हुई थी। तो यहाँ पर कारण क्या है, जो हमारा न्यूज़ क्या है, न्यूज़ यही है कि हैवी रेन की वजह से बहुत सारी जो लैंडस्लाइड्स हैं हमारे देश भर के अलग अलग हिस्सों में वो देखने को मिल रही हैं। लैंडस्लाइड्स मैंने आपको बता दिया। लैंडस्लाइड बेसिकली यहाँ पर हम इसको हम डिफाइन करते हैं as the movement of mass rock, debris और अर्थ डाउन अ स्लोप।
जब पूरा का पूरा यहाँ पर जो चट्टान है वो नीचे की साइड में मूव कर जाए या नीचे की साइड में ढह जाए, उसी को हम लोग यहाँ पर लैंडस्लाइड बोलते हैं। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर लैंडस्लाइड के पीछे के मेन कारण क्या है, कॉजेज़ क्या हैं, वो थोड़ा सा जानते हैं। सबसे पहला जो यहाँ पे मेन कारण आपको देखने को मिलेगा ना, जो हमारी लैंडस्लाइड्स होती हैं उसके पीछे तीन मेजर फैक्टर्स है, तीन मेजर कारण देखने को मिलेंगे, जियोलॉजी, मॉर्फोलॉजी और ह्यूमन एक्टिविटी। अब ये तीनों ज्योग्राफिकल टर्म को ध्यान रखना। पहली चीज़ जियोलॉजी। जियोलॉजी मतलब क्या है? जियोलॉजी रेफर करता है हमारे मटेरियल के कैरेक्टरिस्टिक्स को। मतलब कि क्या है कि जब हमारी जो चट्टान है, है ना, चट्टान जब काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर हो जाती है, कमज़ोर होने के बाद में वो फ्रैक्चर्ड हो जाती है, उस पर क्रैक लग जाते हैं और क्रैक लगने के बाद में उसकी जो मजबूती है वो ख़त्म हो जाती है, वो कमज़ोर हो जाती है और कमज़ोर होने के बाद में वो सीधा की सीधा नीचे ढह जाती है, नीचे गिर जाती है। तो वो यहाँ पर जियोलॉजी वाला टर्म कहलाता है। और मॉर्फोलॉजी क्या है? मॉर्फोलॉजी यहाँ पर रेफर करता है लैंड के स्ट्रक्चर को। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे बताया जा रहा है कि लैंडस्लाइड देखो एक कारण और की एक ये भी एक कारण जिसकी वजह से होती है। इसमें क्या है कि मान लो यहाँ पर एक पहाड़ी इलाका है, ऊपर अच्छे से पूरा वेजिटेशन है, घासें हैं, पेड़ है, पूरा अच्छी तरीके से यहाँ पर पूरा वेजिटेशन बना हुआ है। लेकिन हमने क्या किया, पेड़ों की कटाई कर दी, लगातार पेड़ उखाड़ दिए, उस एरिया को पूरा साफ़ कर दिया, दूसरी एक्टिविटीज़ चल रही हैं, कंस्ट्रक्शन चल रहा है, तो इसकी वजह से जो वेजिटेशन है वो ख़त्म हो गया और वेजिटेशन ख़त्म होने की वजह से वो जो एरिया है वो पूरी तरह से सूखा हो गया और सूखे पड़ने की वजह से वो एरिया कमज़ोर पड़ गया, जिसकी वजह से वो एरिया भी नीचे ढह जाता है। क्योंकि आपको पता होगा जो पेड़ होता है ना, अब जब पेड़ लगा हुआ है किसी एरिया में तो ऐसा नहीं केवल इतने हिस्से में लगा हुआ है, उस पेड़ की जो जड़ है वो ज़मीन के अंदर बड़ी दूर तक फैली हुई है और जब जड़ें फैलती हैं तो वो उस मिट्टी के आसपास की मिट्टी को अपने अंदर पकड़ के रखती है, उसको जकड़ कर रखती हैं, तो एक स्ट्रेंथ मेंटेन होती है। लेकिन यहाँ पर अगर आप पेड़ को उखाड़ दोगे, जड़ें यहाँ पर मर चुकी हैं, जो मिट्टी है वो भी लूज़ हो चुकी है और वो क्या है, उसके फिर भारी बारिश में ढहने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बन जाते हैं। समझ गए? तो यहाँ पर ये मॉर्फोलॉजी है, ये दूसरा मेन कारण है। तीसरा ह्यूमन एक्टिविटी। अब ह्यूमन एक्टिविटी में आपको पता ही है कई सारी जगह पर पहाड़ी इलाकों पर एग्रीकल्चर स्टार्ट हो चुका है, कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हो चुका है, बड़े बड़े डैम्स प्रोजेक्ट्स यहाँ पे लग रहे हैं, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं रेस्टोरेंट्स बन रहे हैं, जिसकी वजह से भी कहीं ना कहीं यहाँ पर जो लैंडस्लाइड्स है वो लगातार होती हुई नजर आ रही हैं। अब बात करते हैं रीजन की। दुनिया में कौन सा रीजन है जहाँ पर सबसे ज़्यादा लैंडस्लाइड्स होती हैं? तो अगर हम कॉन्टिनेंट वाइज यानी जो महाद्वीप है उसके बेसिस पर अगर हम देखें तो एशिया, एशिया सबसे ज़्यादा लैंडस्लाइड्स को फेस करता है। इवन लैंडस्लाइड्स की वजह से जो सबसे ज़्यादा डैमेज, सबसे ज़्यादा लॉस जो होता है वो एशिया में होता है। और एशिया में भी जो हमारा south east Asia, sorry South Asia है, साउथ एशिया जिसमें इंडिया आ रहा है, और साउथ एशिया में भी खासकर जो सबसे ज़्यादा सफ़र करने वाला देश है वो है इंडिया। इंडिया को बहुत नुकसान हुआ है पिछले कुछ सालों में इन लैंडस्लाइड्स की वजह से। अब क्वेश्चन है यहाँ पर, क्या इनको रोकने का कोई उपाय नहीं है? तो मिटिगेशन कैसे किया जा सकता है, रोका कैसे जा सकता है, उसके बारे में थोड़ा सा समझते हैं। पहली चीज़, जो कंस्ट्रक्शन तेज़ी से चल रहा है पहाड़ी इलाकों में, डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ चल रही हैं, पहाड़ काट काट के रोड्स बनाई जा रही हैं, डैम्स बनाए जा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं लैंडस्लाइड का खतरा बढ़ रहा है। तो वो जो कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ है उसके ऊपर थोड़ी सी रोक लगानी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है।
ठीक है, जैसा अभी हमने यहाँ पर उत्तराखंड में देखा था जोशीमठ के अंदर में इतना कंस्ट्रक्शन हुआ जिसकी वजह से पूरा जोशीमठ धंसने लगा नीचे। तो कंस्ट्रक्शन के ऊपर एक लिमिट में हो तो ठीक है, अगर लिमिट से ज़्यादा यहाँ पर उसको क्रॉस कर रहा है तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस ऑब्वियसली हमें देखने को मिलते हैं। तो अभी इसके ऊपर रिस्ट्रिक्शन लगाने की आवश्यकता है। दूसरा, जो एग्रीकल्चर, जो खेती बाड़ी हो रही है ना, इसको यहाँ पर आपको वैलीज तक थोड़ा सीमित रखना होगा और कुछ नई नई जो टेक्निक्स है उसको आप लोग यूज़ कर सकते हो। क्योंकि एग्रीकल्चर में अगर हम लोग बात करेंगे जो टेरेस फार्मिंग है, टेरेस फार्मिंग को थोड़ा सा आप एंकरेज करो। टेरेस फार्मिंग जो है ना, उसमें आपको सारे तरीके बताए जा सकते हैं कि कैसे आप ऊपरी वाले हिस्सों में, पहाड़ी इलाके में जो है एक फार्मिंग कर सकते हो, ठीक है, खेती बाड़ी कर सकते हो। प्लस यहाँ पे हमें एफोरेस्टेशन प्रोग्राम स्टार्ट करने होंगे, यानी अभी लगातार पेड़ की कटाई हो रही है, उसकी बजाय उसको हमें रिवर्स करना होगा, ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाने होंगे। ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाने से यहाँ पर क्या होगा, अगेन वो जो मिट्टी है, वो जो लैंड एरिया है, वो और ज़्यादा मजबूत होता हुआ नजर आएगा। समझ गए? तो यहाँ पर ये कुछ मिटिगेशन हो सकते हैं, यहाँ पर ये कुछ उपाय हो सकते हैं। नाउ अब आज का मेंस का क्वेश्चन लेते हैं। आज का जो मेंस का क्वेश्चन है वो इसी आर्टिकल के ऊपर बेस्ड होने वाला है और ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि देखो यहाँ पर ना लैंडस्लाइड ऐसा इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हर साल न्यूज़ में होता है। UPSC ने 2021 में मेंस में सवाल पूछ लिया था, मेंस में 2021 में सवाल पूछा गया है लैंडस्लाइड को लेकर। तो उसी सवाल को आज आप अटेम्प्ट करने की कोशिश करना, देखते हैं कौन कितना अच्छा आंसर लिखता है। ठीक है, आज मैं हिंदी मिलाना भूल गया हूँ, लेकिन कोई बात नहीं, मैं इसको पूरी तरह से ट्रांसलेट करूँगा जैसे रोजाना करता ही हूँ। तो क्वेश्चन है, discuss the various causes and effects of landslides. Landslides के पीछे के मेन कारण और इसका इफेक्ट क्या है वो आपने यहाँ पर समझाना है। Plus mention the important components of the national landslide risk management strategy. जो national landslide risk management strategy है ना, जो हमारी पूरी रणनीति है इस लैंडस्लाइड को मैनेज करने की, उसके जो इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स हैं, इंपॉर्टेंट जो हिस्से हैं, जो उसके पार्ट हैं, उसके बारे में समझाओ। तो क्या हो सकता है यहाँ पर, कैसे हम लोग यहाँ मतलब इंपॉर्टेंट पार्ट हो सकते हैं इस लैंडस्लाइड के रिस्क को मैनेज करने के लिए, क्या रणनीति हो सकती है। जैसे कि यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पर अगर मैं आपको बताऊँ, अवेयरनेस प्रोग्राम स्टार्ट करना है ना, लोगों में जागरूकता फैलाना है ना, या फिर जैसे हमारे कोस्टल रेगुलेशन जोन होते हैं, तट वाले रीजन के कुछ नियम होते हैं, वैसे माउंटेन जोन रेगुलेशंस को तैयार करना, उसके लिए कुछ नीतियाँ बनाना। मैं आपको एग्जाम्पल बता रहा हूँ, समझ गए। तो इस प्रकार से यहाँ पर जो आपने चीज़ें वो यहाँ पर मेंशन करनी है। तो पूरी एक रणनीति है, इसके बारे में आपने ज़रूर से पता होना चाहिए, तभी आप जाके यहाँ पर ये आंसर लिख सकते हो। तो एक बार पढ़ सकते हो, उसके बाद आंसर लिखना है ढाई सौ शब्दों में। और आंसर लिखने के बाद में कहाँ पे सबमिट करना है, टेलीग्राम पर जाना, वहाँ पे जाके सर्च बॉक्स में लिखना है आपने Deepak Yadav education mains group. Full form जैसे लिखोगे मेरा आपको टेलीग्राम ग्रुप मिलेगा, जहाँ पर सेवेंटी थाउजेंड से ज़्यादा लोग ऑलरेडी जुड़ चुके हैं। आप भी जुड़कर अपने आंसर्स को लेकर सबमिट कर सकते हो। अपने आंसर्स को लेकर दोस्तों जब आप सबमिट करोगे तो साथ ही साथ में एक छोटा सा काम और करना है, एटलीस्ट सभी लोगों को दो दो आंसर्स रिव्यू करने हैं। जब आप सभी लोग दो दो आंसर्स को रिव्यू करोगे तो बहुत सारे फायदे होंगे आपको भी और सामने वाले को भी। आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिलेंगे जो आप अपने नोट्स में इंक्लूड कर सकते हो। सामने वाले के आंसर में अगर कोई मिस्टेक होती है तो आप उनको बता सकते हो कि यहाँ यहाँ पर इंप्रूवमेंट की आवश्यकता है। तो इस प्रकार से पूरा कॉपरेटिव वे में वो ग्रुप चल रहा है, तो उस कॉपरेशन को मेंटेन करने के लिए आप भी यहाँ पर उसको ज्वाइन कर सकते हो।
नेक्स्ट आर्टिकल को डिस्कस करेंगे। जो अगला आर्टिकल है हमारे पॉलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से रेलिवेंट है। क्या बात की जा रही है? Supreme Court dismisses plea challenging Goyal appointment as election commissioner. जो हमारा इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है, आपको पता है ये जो बॉडी है इसका मेन काम क्या है, हमारे देश भर में जो इलेक्शंस होते हैं, जो चुनाव होते हैं, उसको कंडक्ट करवाने का काम करना। तो उस इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के अंदर कुछ मेंबर्स होते हैं, जैसे यहाँ पर एक इलेक्शन कमिश्नर, वैसे दो इलेक्शन कमिश्नर हैं आज के समय पर, और एक हमारे चीफ इलेक्शन कमिश्नर होते हैं। तो एक इलेक्शन कमिश्नर जो है ना हमारे, वो आज के समय पर अरुण गोयल साहब भी हैं। ठीक है, ये जो अरुण गोयल हैं ये हमारे आज के समय के इलेक्शन कमिश्नर भी हैं। क्या होता है कि पिछले साल इनको अपॉइंट किया गया 18 नवंबर से 19 नवंबर, एक दिन के अंदर अंदर यहाँ पर इनका जो पूरा सिलेक्शन है, जो पूरा प्रोसेस है, उसको यहाँ पर ख़त्म कर दिया गया, जिसको लेकर सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन डाला गया है ना, प्ली डाली गई, इसको चैलेंज किया गया, इनका जो अपॉइंटमेंट है सही नहीं है, है ना। तो सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर क्या किया, उस पिटीशन को डिसमिस कर दिया है। उस इस पिटीशन को डिसमिस करते हुए बोला है कि देखो जो ये इलेक्शन का पूरा का पूरा प्रोसेस है, जो ये चीफ इलेक्शन कमिश्नर या फिर इलेक्शन कमिश्नर जो अपॉइंट किए जाते हैं, ये अपॉइंट यहाँ पे प्रेसिडेंट के थ्रू होते हैं। ठीक है, ये बात मार्च में हमारे संविधान ने, सॉरी हमारी जो कॉन्स्टिट्यूशन बेंच है उसने यहाँ पे ऑलरेडी बता दिया था। ऑलरेडी यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशन बेंच ने बोल दिया था सुप्रीम कोर्ट की कि जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमिश्नर, इनका अपॉइंटमेंट प्रेसिडेंट के थ्रू होना चाहिए, प्लस एक कमेटी रिकमेंडेशन देगी, उसके बेसिस पर यह सारा काम चलेगा। तो फिलहाल मैटर क्या है कि इनके अपॉइंटमेंट को लेकर कि एकदम बहुत जल्दी से तुरंत ही अपॉइंटमेंट हुआ था, इनके अपॉइंटमेंट को लेकर एक पिटीशन डाला गया, बट सुप्रीम कोर्ट ने वो पिटीशन जो है डिसमिस कर दिया। अब मैं आपको बता दूं, एग्जाम में ये चीज़ें कहीं पर भी कहीं से कहीं तक कोई लिंक नहीं है, कभी नहीं पूछा जाएगा, कुछ भी नहीं पूछा जाएगा। तो हम पढ़ क्यों रहे हैं? पढ़ इसलिए रहे हैं ताकि आप पॉलिटी की किताब उठाओ, या आपने आर्टिकल पढ़ लिया तो आपको पता चल गया कि यहाँ कहीं ना कहीं एक मुद्दे की वजह से इलेक्शन कमिश्नर चर्चा में आ चुके हैं, तो आपको पता तो होना चाहिए ना इलेक्शन कमिश्नर, क्योंकि यही करंट अफेयर है। अब इसे अपने स्टैटिक से लिंक करना है तो पॉलिटी की किताब उठाओ और इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का चैप्टर उठाओ, पढ़ना स्टार्ट करो। नहीं पढ़ना है कोई बात नहीं, यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ उसके बारे में, तो आओ इसके बारे में समझते हैं। यहाँ पर सबसे पहली चीज़ इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया क्या है इसको जानते हैं। Election commission of India basically एक ऑटोनॉमस कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी है, एक ऐसी बॉडी कई सारे डिसीजन खुद से लेने का यहाँ पर जो कैपेबिलिटी है इसके पास में है। ये जो बॉडी है इसका मेन काम क्या है कि हमारे यूनियन लेवल और स्टेट लेवल, यानी केंद्र सरकार और साथ ही साथ में राज्य सरकार के जो इलेक्शन प्रोसेसेस हैं उसको यहाँ पर कंडक्ट करना। ये जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है ना, इसको बनाया गया, इसको एस्टेब्लिश किया गया है कैसे? जब हमारा संविधान आया था, संविधान आया था 25 जनवरी 1950 को, मतलब ऐसा आपको पता होगा जो 26 जनवरी 1950 है एग्जैक्टली यहाँ पर इस तारीख से जो हमारा संविधान है वो फोर्स में आया, वो यहाँ पर उसने वर्क करना स्टार्ट किया। ठीक है, वैसे जो ये 25 जनवरी 1950 है ना, इस दिन यहाँ पर इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को एस्टेब्लिश किया गया था ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जनवरी 1950 में, हमारे संविधान के कुछ प्रोविजंस के साथ में, जो हमारा आर्टिकल 324 है उसके तहत। समझ गए।
अब जो ये इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की बॉडी है ना, इसका सेक्रेटेरिएट न्यू दिल्ली में, इसका मेन हेडक्वार्टर, ये बॉडी हमारी लोकसभा, राज्यसभा, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज है ना, जो हमारी विधानसभा वगैरह है, उनके जो इलेक्शन है वो यहाँ पर ये कंडक्ट करवाती है। प्लस प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट के जो ऑफिस हैं उनके इलेक्शंस को कंडक्ट करवाने का काम इसी का ही है। तो ये जो मेन इलेक्शंस हैं वो हमारा इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया देखता है। लेकिन ध्यान रखना, जो हमारे पंचायत के इलेक्शंस होते हैं, म्यूनिसिपैलिटीज़ के होते हैं स्टेट्स के अंदर में, ठीक है, इसके लिए यहाँ पर इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया काम नहीं करता है। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया केवल ऊपर वाले जो मैंने आपको टॉपिक्स बताए इनके इलेक्शंस को लेकर वर्क करता है। जो यहाँ पर पंचायत और म्यूनिसिपैलिटी के इलेक्शंस होते हैं स्टेट के अंदर में, इसके लिए जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया है ये एक अलग से स्टेट इलेक्शन कमिश्नर प्रोवाइड करवाता है। यानी हमारे पास में एक राज्य का इलेक्शन कमीशन अलग होता है, एक सेपरेट स्टेट इलेक्शन कमीशन का जिम्मेदारी होती है वो इलेक्शंस को कंडक्ट करवाना। संविधान के प्रोविजंस के बारे में बात करेंगे तो आर्टिकल 15 के अंदर में आर्टिकल 324 से लेकर आर्टिकल 329, जैसे मैं आपको बता ही चुका हूँ, आर्टिकल 324 से लेकर आर्टिकल 329 तक जो हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अनुच्छेद हैं, यहाँ पर सारी की सारी बातें इलेक्शंस के बारे में प्लस यहाँ पर इलेक्शन कमीशन को एस्टेब्लिश करने को लेकर मेंशन की गई हैं। ये हमारे आर्टिकल 324 से लेकर 329 तक के जो आर्टिकल्स हैं ये इलेक्शन और प्लस यहाँ पे कमीशन को एस्टेब्लिश करने की बात करते हैं। तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का स्ट्रक्चर क्या होता है थोड़ा सा ये समझ लेते हैं, इसमें कौन कौन लोग होते हैं। जब स्टार्टिंग में आया था इलेक्शन कमीशन तो इसमें केवल और केवल एक इलेक्शन कमिश्नर हुआ करते थे, लेकिन क्या होता है इसके अंदर में कुछ अमेंडमेंट करा गया, बदलाव करा गया। कब बदलाव किया गया? इलेक्शन कमिश्नर अमेंडमेंट एक्ट आया था 1989 में, और उसके बाद इसको मल्टी मेंबर बॉडी बना दिया गया। यानी 1989 से पहले इसमें केवल एक इलेक्शन कमिश्नर हुआ करते थे, वो इस पूरी बॉडी को देखा करते थे। लेकिन क्या हुआ, 1989 के बाद में अमेंडमेंट करने के बाद में, चेंजेस करने के बाद में इसको मल्टी मेंबर बॉडी बना दिया गया। कई सारे मेंबर्स यहाँ पर इसमें आ गए। इलेक्शन कमीशन के अंदर में कई सारे मेंबर आ गए, तो मतलब कौन कौन है, तो आज के समय में एक तो होते हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर और दूसरे कुछ और इलेक्शन कमिश्नर्स भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। प्रेसिडेंट जो है यहाँ पर इनका जो टाइम पीरियड है वो फिक्स करते हैं, ठीक है। मैं अब आपको बताऊंगा, पूरा टेन्योर वगैरह समझाऊंगा, लेकिन आज का सिनेरियो देखिए प्रेजेंट टाइम समय का, तो इसमें एक तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है और दो इलेक्शन कमिश्नर्स हैं, जिनमें से एक इलेक्शन कमिश्नर यहाँ पर ये अरुण गोयल हैं। समझ गए ना बात। तो आज क्वेश्चन पूछा जाए आपसे कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया में जो मेंबर्स हैं उसमें जो खासकर इलेक्शन कमिश्नर कितने हैं, तो दो इलेक्शन कमिश्नर है और एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर है। समझ गए। बाकी जो स्टेट लेवल पर जो होता है, स्टेट लेवल पर इलेक्शन कमीशन को जो हेल्प मिलती है वो चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर के माध्यम से मिलती है, जो कि एक आईएएस रैंक का ऑफिसर भी होता है। बाकी अब इनका अपॉइंटमेंट और टेन्योर को समझते हैं, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट बन जाता है कि इस चीफ इलेक्शन कमिश्नर को और इलेक्शन कमिश्नर्स को कौन अपॉइंट करता है, तो हमारे राष्ट्रपति, हमारे प्रेसिडेंट यहाँ पर इनको अपॉइंट करते हैं। कितने समय के लिए अपॉइंट करते हैं, तो इनका एक फिक्स्ड टेन्योर है छः साल का। छः साल तक यहाँ पर इनको अपॉइंट किया जा सकता है, मतलब छः साल का टेन्योर होता है, एक बार अपॉइंट हो जाएंगे तो छः साल तक काम करेंगे इस बॉडी के अंदर में। या फिर छः साल के साथ साथ दूसरी चीज़ पैंसठ साल की एक मैक्सिमम एज है, जो भी चीज़ पहले हो जाए, छः साल का टेन्योर पूरा कर लेते हैं तो यहाँ पर ये हट जाएंगे, या फिर पैंसठ साल की उम्र हो जाती है इनकी तो भी यहाँ पर ये हट जाएंगे, जो भी चीज़ पहले आ जाए।
समझ गए। प्लस जो हमारे चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमिश्नर्स हैं, यहाँ पर इनको जो सैलरी, जितने पर्क्स, जितने भी यहाँ पर जो अलग से इंसेंटिव्स वगैरह मिलते हैं ना, वो सब सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस को मिलता है वैसा ही सेम टू सेम इनको मिलता है। जो same status Supreme Court of India के जजेस का है वैसे ही सेम स्टेटस यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। सैलरी और पर्क्स को लेकर वो इन दोनों, इन तीनों ऑफिसर्स का होता है, चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमिश्नर्स का। बाकी रिमूवल की बात करेंगे, क्या इनको हटाया जा सकता है? बिल्कुल। पहली चीज़ तो ये अपने आप खुद रिज़ाइन कर सकते हैं, अपना जो एक्सपायरी है टर्म का उससे पहले रिज़ाइन कर सकते हैं। दूसरी चीज़, यहाँ पे जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर होता है इनको हटाया जा सकता है ऑफिस से। इसके लिए यहाँ पर पूरा का पूरा एक रिमूवल प्रोसेस चलाना पड़ेगा। जैसे सुप्रीम कोर्ट के जज को यहाँ पर हटाया जाता है पार्लियामेंट के माध्यम से, वैसे यहाँ पर चीफ इलेक्शन कमिश्नर को भी रिमूव किया जा सकता है। तो ये ध्यान में रखना है। क्या क्वेश्चन बन सकता है? बिल्कुल बन सकता है। UPSC ने 2017 में एक सवाल पूछ लिया था। सवाल क्या था? कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स. आपको यहाँ पर तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं, बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया पांच मेंबर की बॉडी है, क्या ये सही बात है? कहोगे नहीं, तीन मेंबर हैं इसमें, एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर, दो इलेक्शन कमिश्नर्स। सेकंड स्टेटमेंट, जो हमारे union ministry of home affairs हैं, जो हमारा गृह मंत्रालय है, क्या वो डिसाइड करता है जनरल इलेक्शंस और बाई इलेक्शंस को? क्या उनका इलेक्शन शेड्यूल जो होता है जनरल इलेक्शन और बाई इलेक्शन का, वो होम अफेयर्स डिसाइड करता है? ऐसा कुछ नहीं है। जब इलेक्शन की बात आती है तो हमारे ये इलेक्शन कमिश्नर्स करते हैं, सिंपल सी बात है। दूसरा स्टेटमेंट वैसे ही गलत है। तीसरा स्टेटमेंट देखते हैं, जो इलेक्शन कमीशन है इसका मेन काम क्या है कि जो हमारी पॉलिटिकल पार्टीज़ होती है, रिकग्नाइज पॉलिटिकल पार्टीज़ होती हैं, ठीक है, इनमें कभी कभी डिस्प्यूट्स होते हैं, कई सारे विवाद हो जाते हैं, ये पार्टी टूट जाती हैं, दो पार्टी आपस में मर्ज हो रही होती हैं, तो इनके जो विवाद हैं उन विवाद को रिजॉल्व करने का काम इलेक्शन कमीशन का है। हाँ बिल्कुल, ये सही स्टेटमेंट है, ये काम यहाँ पर इलेक्शन कमीशन का है, पॉलिटिकल पार्टीज़ में जो विवाद हैं उनको यहाँ पर रिजॉल्व करना। तो इसकी वजह से यहाँ पर जो स्टेटमेंट्स आपको दिए गए हैं ऑप्शन में, इसमें सही उत्तर क्या हो जाएगा? Option number D three only is the correct answer. समझ गए? तो आंसर डी आपका सही है। अगले आर्टिकल पर आते हैं। जहाँ जहाँ पर क्वेश्चंस मिल जाते हैं मैं लगा देता हूँ, इससे पता चलता रहता है कि हम बिल्कुल सही पैटर्न पर चल रहे हैं, सिलेबस के अकॉर्डिंग चल रहे हैं, सिलेबस के हिसाब से चल रहे हैं, पैटर्न जो भी यहाँ पर दिया गया है हमें उसके सारी चीज़ों को फॉलो करते हुए हम यहाँ पर अपने वीडियो को चला रहे हैं। जो नेक्स्ट आर्टिकल है ये बात करता है हमारे असम के मानस टाइगर रिजर्व के बारे में। अब टाइगर रिजर्व की बात कर ही रहे हैं तो मतलब जीएस पेपर नंबर थ्री एनवायरनमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से ये आर्टिकल इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो असम के मानव टा, मानस टाइगर रिजर्व में 63% स्टाफ का शॉर्टेज चल रहा है। जो हमारे एनवायरनमेंट के जंगल के फॉरेस्ट गार्ड्स होते हैं, फॉरेस्टर्स होते हैं, ये सब होता है ना, इनका शॉर्टेज यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो बोला यह जा रहा है कि पिछले कुछ समय पर मानस टाइगर रिजर्व में एक अच्छी चीज़ ये नज़र आई है कि यहाँ की डेंसिटी एरिया थोड़ा सा इंप्रूव हुआ है, लेकिन दूसरी जो प्रॉब्लम वाली बात यह है कि 63% शॉर्टेज देखने को मिला है यहाँ पर स्टाफ का। अब स्टाफ का शॉर्टेज है जिस वजह से यहाँ पर इस एरिया की हम प्रोटेक्शन नहीं कर सकते। बोला जा रहा है कि कम से कम 249 जो पोस्ट हैं वो यहाँ पर होनी चाहिए, लेकिन यहाँ पर केवल आ, कह सकते हो जो स्ट्रेंथ है अभी वो 109 के आसपास है, तो बहुत ही कम जो स्टाफ है वो यहाँ पर मेंटेन रखा गया है इस पूरे एरिया की मानस टाइगर रिजर्व की प्रोटेक्शन के लिए, समझ गए। और अभी बीच में ना इनका पे स्केल काफ़ी सारे इश्यूज हो गए थे, क्योंकि यहाँ पर ये जो फॉरेस्ट गार्ड रखे गए थे इनको प्रॉपर पेमेंट नहीं मिल पा रहा था, टाइम पर पेमेंट नहीं मिल पा रहा था, फुल सैलरी नहीं मिल पा रही थी इनको, क्योंकि वहाँ पे पैसों की कमी हो चुकी थी। कोविड की वजह से, फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट्स की वजह से यहाँ पर इनको पूरी सैलरी नहीं दी जा रही थी। बाद में यहाँ पर ये जो होम गार्ड्स होते हैं इनकी सैलरी को इंक्रीज़ किया गया, 300 से 767 पर डे के हिसाब से यहाँ पर किया गया, समझ गए। तो मानस टाइगर रिजर्व इसलिए भी न्यूज़ में है क्योंकि यहाँ पर जो राइनोज हैं, जो हमारे गैंडे होते हैं, वन वन राइनो, जो एक सींग वाला गैंडा होता है, इसको अभी काजीरंगा नेशनल पार्क से मानस नेशनल पार्क के अंदर में शिफ्ट भी किया जा रहा है। थोड़े जो राइनोज है वो मानस टाइगर रिजर्व में ले जाए जा रहे हैं। काजीरंगा नेशनल पार्क आपको पता होगा ये भी असम के अंदर है, ये बहुत पॉपुलर नेशनल पार्क है और ये वन हॉर्न राइनो के लिए जाना जाता है, एक सींग वाला जो गैंडा होता है ना उसके लिए यहाँ पर जाना जाता है, ठीक है। लेकिन ये जो काजीरंगा नेशनल पार्क है ना, इससे भी ज़्यादा पॉपुलर बनता जा रहा है मानस टाइगर रिजर्व, इससे ज़्यादा पॉपुलर भी है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर वो जो पॉपुलैरिटी है उसको बरकरार रखने के लिए हमें जो प्रॉपर जो स्टाफ है उसको यहाँ पर मेंटेन करना होगा इस पूरे एरिया की प्रोटेक्शन के लिए, वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है, समझ गए। क्योंकि अगर आप लोग एनवायरनमेंट सिक्योरिटी के साथ में कॉम्प्रोमाइज़ करोगे, प्रॉपर स्टाफ नहीं रखोगे, तो इससे जो पहले सिचुएशन हो रही थी, इन गैंडों को मार दिया जाता था, राइनो की जो स्केलेटन है उसका उसका यूज़ किया जा रहा है, प्लस उनकी जो सींग है वो तोड़ दी जा रही है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर वो हरकतें वापस से देखने को मिलेंगी। तो इसके लिए प्रॉपर सिक्योरिटी स्टाफ की हमें आवश्यकता है, ये यहाँ पर मेंशन किया जा रहा है। अब थोड़ा सा हम लोग क्या करेंगे, मानस टाइगर रिजर्व की बात की जा रही है तो थोड़ा सा मानस टाइगर रिजर्व के बारे में जानेंगे। मानस नेशनल पार्क कह लो या टाइगर रिजर्व कह लो। अब होता क्या है, ये जो मानस नेशनल पार्क है ये यूनेस्को का वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है। एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट मिल गया, यूनेस्को का वर्ल्ड हेरिटेज साइट होने के साथ साथ ये एक प्रोजेक्ट टाइगर रिजर्व के अंदर में एक टाइगर रिजर्व भी है, एलिफेंट रिजर्व भी है और बायोस्फीयर रिजर्व भी है। तो ये टाइगर रिजर्व भी है, एलिफेंट रिजर्व भी है, बायोस्फीयर रिजर्व भी है, नेशनल पार्क भी है, समझ गए। कहाँ पर है ये? असम के अंदर में। असम में बेसिकली जो रॉयल मानस नेशनल पार्क है ना भूटान के अंदर में, उसी से यहाँ पर ये आपस में ही देखने को मिल जाएगा, उसी के जस्ट बराबर में नजर आएगा। तो भूटान का रॉयल मानस नेशनल पार्क और असम का मानस नेशनल पार्क आसपास है ये। अच्छा क्वेश्चन ये है कि इसका मानस नेशनल पार्क नाम कैसे पड़ गया? क्योंकि यहाँ से मानस नदी बहती है, मानस नदी यहीं से निकल कर आती है इस पार्क से, इस वजह से इसका नाम मानस रख दिया गया, समझ गए। ये जो पार्क है इसके अपने आप में इंपॉर्टेंट फीचर है। क्या क्या इंपॉर्टेंट फीचर है कि इस वाले पार्क में ऐसे जानवर पाए जाते हैं जो भारत में बहुत कम जगह पर देखने को मिलते हैं, जैसे असम रूफ्ड टर्टल हो गया, उसके अलावा गोल्डन लंगूर हो गया, पिग्मी हॉग हो गया। तो ऐसे एनिमल्स यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। इवन यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर है मानस नेशनल पार्क, ये किस चीज़ के लिए? जो वाइल्ड वाटर बफलो है, ठीक है, जंगली भैंस जो पानी में रहना पसंद करती है, इसके लिए यहाँ पर सबसे ज़्यादा फेमस आपको ये देखने को मिलेगा। और जैसे मैंने बोला इस पार्क से मानस नदी बहती है, इस वजह से इसका मानस नेशनल पार्क पड़ गया। मानस नदी आपको पता होनी चाहिए एक सहायक नदी है ब्रह्मपुत्र नदी की, जो ब्रह्मपुत्र नदी है उसी की ट्रिब्यूटरी है मानस नदी, समझ गए। अब इसको इतना गौर करके क्यों पढ़ रहे हैं हम लोग, क्योंकि UPSC ने यहाँ पे भी सवाल पूछा हुआ है।
और वो 2012 में सवाल पूछा था, ये 2012 के अकॉर्डिंग हमें सॉल्व करना है। यहाँ पे पूछा गया था consider the following protected areas. कुछ एरियाज दिए गए हैं बंदीपुर, भितरकनिका, मानस और सुंदरबन। वैसे सबके बारे में मैंने आपको पढ़ा रखा है कभी ना कभी और कहीं ना कहीं। अब यहाँ पर ये जो चारों प्रोटेक्टेड एरियाज हैं इसको लेकर यहाँ पे क्वेश्चन ये था, which of the above are declared tiger reserves. इन चारों में से कौन सा जो है जिसको टाइगर रिजर्व डिक्लेयर किया गया है? तो इसका सही उत्तर क्या है 2012 के अकॉर्डिंग अगर हम लोग साफ कर सेव इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो इसका ऑप्शन नंबर बी जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। बंदीपुर ये भी टाइगर रिजर्व है, मानस नेशनल पार्क ये भी यहाँ पर मानस टाइगर रिजर्व, इसको भी टाइगर रिजर्व डिक्लेयर किया है, और सुंदरबन भी यहाँ पर टाइगर रिजर्व डिक्लेयर हो चुका था। तो two three sorry one three and four is the correct answer. ठीक है, तो ये हमारा आंसर नंबर बी जो है वो सही हो जाएगा। क्लियर हो गया दोस्तों। तो इस प्रकार से यहाँ पे आपसे क्वेश्चंस बन सकते हैं। नौ आज के डिस्कशन को हम यहीं पर रोकने वाले हैं। एक आर्टिकल वैसे और लाया था मैं, इंडियन एक्सप्रेस का लेकर आया था और The Hindu का प्रीमियम आर्टिकल लेकर आया था, जहाँ पर ना एक अच्छा आर्टिकल लिखा गया है किस चीज़ को लेकर, जो हमारे टाइगर्स की पॉपुलेशन सॉरी चीता की पॉपुलेशन जो लगातार खत्म होती जा रही है, कम होती चली जा रही है, है ना, उसको लेकर हमें क्या कदम उठाने चाहिए, वो चीज़ें यहाँ पर मेंशन की गई थी। तो मैं दोस्तों आपके साथ मैं कल डिस्कस करूँगा, कल संडे है, ठीक है। और जो वीडियो लेट हो रहा था उसका यहाँ पे काम हो गया है, और जो मंडे है, मंडे से हम लोग क्या करेंगे, वीडियोस को जल्दी लाने की कोशिश करेंगे, और अप्रॉक्स साढ़े आठ तक आपको ये वीडियो मंडे से मिल जाया करेगा, ठीक है। एट थर्टी तक आपको यहाँ पर ये वीडियोस मंडे तक प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे। तो वो थोड़ा सा यहाँ पर मैंने काम किया है, देखते हैं यहाँ पर वो सक्सेसफुल हो पाता है या नहीं हो पाता है, मैं आपको बताऊँगा। खैर मंडे में अगर साढ़े आठ तक वीडियो आता है तो आपको वो वहाँ पर जो इन्फॉर्मेशन वो मिल जाएगी, ठीक है। बाकी हम लोग प्रीलिम्स वाले क्वेश्चन को फटाफट सॉल्व करेंगे। यहाँ पे क्वेश्चन ये था कि आपको चार पेयर दिए गए थे, बताना है इनमें से कितने पेयर सही हैं। तो इसका सही उत्तर है option number C one and three only, यानी पहला वाला पेयर सही है और तीसरा वाला पेयर सही है। अल्माता डिक्लेरेशन ये health care of the people की बात करता है, और तलोनोवा डायलॉग ये ग्लोबल क्लाइमेट चेंज की बात करता है। तो one and three is the correct answer, ठीक है। तो ये था पूरा का पूरा डिस्कशन। आई होप दोस्तों आपको अच्छे से सारी चीज़ें समझ में आ चुकी हैं। मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।